बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने जा रहे हैं degi Korma बनाने जा रहे हैं Chicken का। इसके लिए हमें दो Chicken चाहिए होंगे, तकरीबन ये दो किलो के हैं दो Chicken, ये आप ले लें। इसके बाद हमें चाहिए होगा टमाटर, ये दो टमाटर लेकर आप उसको Grind कर लें, इस तरह से पेस्ट बना लें आप उसका। और हमें दही चाहिए होगा चार चम्मच। और इसके बाद हमने प्याज लेने हैं अपने दो, उनको हमने लाइट सा कलर देकर यूँ इस तरह से ब्राउन करके पेस्ट बना लेना है उसका थोड़े से पानी में। दालचीनी चाहिए होगी हमें, आ, हमें इसके बाद लौंग चाहिए होंगे तकरीबन दस अदद। दालचीनी के दो पीस ले लें आप। और काली मिर्चें हमें चाहिए होंगी एक छोटा चम्मच। इसके बाद स्पाइसेस में आप एक चम्मच नमक ले लें और इसके बाद आप रेड पेपरिका पाउडर ले लें, ये भी आप एक चम्मच ले लें। मेरा होममेड की गरम मसाला है, ये भी आप एक चम्मच ले लें। इसके बाद ये काजू पेस्ट है, ये मैंने ख़ुद बनाया, पंद्रह काजू लें जस्ट, उसको आप ग्राइंडर में डालें और तकरीबन हाफ़ कप दूध डालकर तो उसको Grind कर लें। और ये किसी भी ब्रांड का आप तकरीबन korma masala और ये मेरा homemade ginger and garlic paste है, ये हमें तीन चम्मच चाहिए होगा, पानी एज़ Required. इसके बाद हमें हरी मिर्च चाहिए होगी दस, तकरीबन दस अदद, इस तरह से फ्रेश ले लें आप। और धनिया चाहिए होगा हमें Garnishing के लिए। और ऑयल चाहिए होगा वन एंड हाफ कप। अगर आप इसको इस स्टाइल में बनाएंगे तो ये बिल्कुल जैसे degi Korma हम शादियों वगैरह में खाते हैं तो ये बिल्कुल उस स्टाइल का बनेगा, उस वही टेस्ट देगा आपको इंशाल्लाह। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ऑयल डालें आप सबसे पहले इसमें, फिर हमने अपनी डालनी है दालचीनी, लौंग, और इसके बाद हमने यूँ दालचीनी डाल दी, लौंग चली गई हमारी इस तरह से। फिर इस तरह से हमारे काली मिर्च को हमने यूँ हल्का सा फ्राई करना है। जो मैंने आपको पेस्ट बताया है काजू का, वो बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। आप जस्ट काजू लें, तकरीबन आधा कप आप घी वो लें, दूध ले लें, उसको अच्छे से Grind कर लें। अच्छा, ये हमने डालना है अपना जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट, तीन चम्मच इनफ होंगे। दो किलो हमारा Chicken है तो उसके लिए I think तीन चम्मच बहुत होंगे, तीन चम्मच ले लें आप इसको। अब आपने आ, आ, इसके बाद हमने Chicken डाल देना है। जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट डाला, अपनी ड्राई लौंग, काली मिर्च और दालचीनी डालने के बाद उसके बाद Chicken डालकर हमने इस तरह से उसको आ, थोड़ा सा भून लेना है। इसमें हम अपना होममेड गरम मसाला ऐड कर देंगे। गरम मसाला ऐड करने के बाद हमने अपना काजू का पेस्ट डालकर अब इसको हमने Chicken को काजू के पेस्ट में और गरम मसाले में और जिंजर एंड गार्लिक के पेस्ट में अच्छे से फ्राई करना है।
अच्छे से हमने इसको भून लेना है तकरीबन फाइव टू एट मिनट्स में। ये अच्छे से Chicken जो है काजू के पेस्ट में और लहसुन अदरक के पेस्ट में अच्छे से फ्राई हो जाएगा। ये इसी, ये काजू का पेस्ट जो है यही हमें देगी स्टाइल का थोड़ा फ्लेवर देगा। ये हमने टेन, तकरीबन हमें टेन मिनट्स लगे होंगे, टेन भी नहीं, एट मिनट्स में ये इस तरह से हमारा फ्राई हो जाएगा Chicken अच्छे से। आप Chicken के एक Chicken के बारह पीस करवा लीजिएगा। देगी korma में ज़रा बड़े पीस होते हैं, इसलिए मैंने एक Chicken के बारह पीस करवाए हैं इस तरह से। अब ये हमारा यानी कि उसमें भून चुका है काजू और जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट में। अब हमने इसमें ऐड करनी है अपनी दूसरी स्पाइसेस ऐड कर दें आप इसमें। इसके बाद सॉल्ट डाल दें आप एक चम्मच। ये हमारा सॉल्ट चला गया एक चम्मच। ये रेड पेपरिका पाउडर है, ये डाल दें हम। ये आम मिल जाता है मार्केट से आपको। ये हमारे korma को कलर बहुत अच्छा देगा। और ये आप कोई भी ले लें korma मसाला एक पैकेट, वो आप डाल दें इसमें, पूरा एक पैकेट डाल दें। अब हमने अपनी स्पाइसेस में इसको अच्छे से भूनना है। अभी हमने इसमें अपना टमाटर पेस्ट और प्याज वगैरह नहीं डालनी, इसको खाली हमने स्पाइसेस में अच्छे से ये भून लिया। ये देखें कितना अच्छा इसका कलर आ गया है स्पाइसेस का। रेड पेपरिका पाउडर से ये होगा आपके korma का कलर बहुत अच्छा आ जाएगा इस तरह से। जब ये हमारा अच्छे से भून जाएगा, तकरीबन फाइव मिनट्स लगेंगे, फिर आप इसमें अपना ये डाल दें टमाटर का पेस्ट। टमाटर का पेस्ट डालें और आप इसमें अपना ये प्याज का जो हमने बनाया था पेस्ट ये डाल दें। दो प्याज लेकर आप उसको Grind कर लें, जितने पानी में वो Grind हो जाए इजीली उतना पानी ऐड करके आप उसको Grind कर लें। और अब हमने अपने टमाटर और प्याज और ये हमने दही भी इसमें ऐड कर दिया इस तरह से। ये सब कुछ ऐड जब इसमें चला जाएगा फिर हमने Yogurt और ये जो टमाटर का पानी होगा हमने अपने Chicken को इसी में गलाना है, क्योंकि टमाटर का भी पानी होगा, Yogurt भी में भी बहुत पानी होता है, तो वो Chicken हमारा इसी आँच यानी कि हो जाएगा। आपने मीडियम कर लेना है अपना फ्लेम को, मीडियम करके तो अब आपने अपने Chicken को जो है गलने के लिए रख देना है। तकरीबन इसको ट्वेंटी मिनट्स लगेंगे हमारे Chicken को, ये गल जाएगा अच्छे से। इसको हमने ये देखिए ना फ्रेंड्स, हमारा ये जो Chicken है ये अच्छे से गल रहा है। अभी हमने टेन मिनट्स भी इसको चेक किया है, तकरीबन ये फिफ्टी परसेंट गल चुका है। अब हमने इसको टेन मिनट्स और देने हैं ताकि ये अच्छे से गल जाए, क्योंकि इसके Chicken के पीस ज़्यादा बड़े हैं। ये फ्रेंड्स हमारा Chicken जो है ट्वेंटी मिनट्स लगे हैं इसको और ये ऑलमोस्ट डन है हमारा degi Korma. अब हमने ग्रेवी के लिए तकरीबन एक कप मैंने पानी डाला है। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए होगी तो आप ज़्यादा पानी डालें, मुझे नॉर्मल चाहिए तो इसलिए मैंने एक कप पानी डालकर इस तरह से इसको हमने तकरीबन टेन टेन मिनट्स हमें इसको लगाएंगे दम पर। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारा korma रेडी हो गया है बिल्कुल। इसमें हमने अपनी Green Chilies डाल देनी है इस तरह से। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और ये देखिए हमारा desi korma बिल्कुल रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड्स को खिलाइएगा। And please subscribe my channel. दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।